हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका Go4Prep की इस नई क्लास में। और आज हम औरंगज़ेब के इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। दोस्तों, इस वीडियो वीडियो में हम औरंगज़ेब के संपूर्ण जीवन परिचय, उसकी विजयों और उसकी मृत्यु कैसे हुई तथा उसका मकबरा कहाँ पर स्थित है, इसकी चर्चा करेंगे। इसके अतिरिक्त हम औरंगज़ेब से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न एवं उत्तरों की चर्चा भी इस वीडियो में करेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, औरंगज़ेब भारत के इतिहास के पन्नों में दर्ज वह नाम है जिसकी क्रूरता के किस्सों से आज भी लोग सिहर उठते हैं। वह बहुत ही क्रूर राजा था। यह एक ऐसा जालिम राजा था जिसने अपने पिता को जेल में डाला, अपने सगे भाइयों एवं भतीजों की क्रूरता से हत्या की, यहाँ तक कि अपनी प्रजा पर बर्बरता करते हुए इसने हिंदुओं के सैकड़ों मंदिरों को भी तोड़वा दिया था। दोस्तों, मुहीउद्दीन मोहम्मद औरंगज़ेब मुगल सम्राट शाहजहां का तीसरे नंबर का पुत्र था और उसका जन्म 3 नवंबर 1618 ईस्वी को दाहोद गुजरात में हुआ था। हालांकि दोस्तों, इसकी जन्मतिथि के बारे में विद्वानों में कुछ मतभेद है, परंतु 3 नवंबर 1618 मान्य है। वह बड़ा ही मेधावी एवं प्रतिभा संपन्न था और उसने अरबी, फारसी एवं तुर्की आदि भाषाओं का ज्ञान अर्जित कर लिया था। भाषा ज्ञान के अतिरिक्त उसकी रुचि सैनिक शिक्षा में थी और उसने इसमें भी कुशलता प्राप्त कर ली थी। सन 1634 ईस्वी के अंतिम चरण में उसे दस हजारी मनसबदार बना दिया गया था। दस हजारी मनसबदार बनने के बाद उसे ओरछा के जुझार सिंह देव बुंदेला के विरुद्ध आक्रमण के लिए भेजा गया और इसके बाद उसे दक्षिण का गवर्नर नियुक्त कर दिया गया। उसने आलमगीर का खिताब ग्रहण किया था। दोस्तों, यह महत्वपूर्ण प्रश्न है कि आलमगीर का खिताब किसने ग्रहण किया था, तो इसका उत्तर होगा औरंगज़ेब ने। दोस्तों, कालांतर में औरंगज़ेब का अपने भाई दारा शिकोह से मतभेद हो गया और इसी कारण उसे दक्षिण की सूबेदारी छोड़ने के लिए बाध्य होना पड़ा। इसके उपरांत सन 1645 ईस्वी में वह गुजरात का सूबेदार नियुक्त हुआ। बाद में उसे सन 1645 में मुल्तान की सूबेदारी मिली। इस अवसर पर उसे कंधार को पुनः प्राप्त करने का आदेश दिया गया, परंतु इसमें वह असफल रहा। इस पराजय से अप्रसन्न होकर शाहजहां ने सोलह सौ बावन ईस्वी में औरंगज़ेब को फिर से दक्षिण भेज दिया। दोस्तों, औरंगज़ेब ने अपने जीवन काल के लगभग 25 वर्ष दक्षिण में ही व्यतीत किए और दक्षिण में हुए विद्रोह के दमन में उसे अपार धनराशि व्यय करनी पड़ी, परंतु सूबेदार के रूप में औरंगज़ेब ने एक कुशल प्रशासक का परिचय दिया। दक्षिण में वह सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी तक रहा। इस अवधि में उत्तराधिकार युद्ध प्रारंभ हुआ। उत्तराधिकार युद्ध क्या था कि शाहजहां का उत्तराधिकारी कौन होगा, इसके लिए उसके सभी बेटों में युद्ध प्रारंभ हो गया और महत्वाकांक्षी औरंगज़ेब अपनी महत्वपूर्ण ऐतिहासिक भूमिका निभाने के लिए उसमें कूद पड़ा। चलिए दोस्तों, जानते हैं कि उसका विवाह किससे हुआ था।
दोस्तों, दिलरास बानो बेगम के साथ औरंगज़ेब का निकाह हुआ। इसके अतिरिक्त अन्य विवाह बेगम नवाब बाई, औरंगाबादी महल, उदयपुरी महल, झैनाबादी महल के साथ हुए थे। दोस्तों, औरंगज़ेब का राज्याभिषेक कब हुआ, आइए इसकी चर्चा करते हैं। शाहजहां के पुत्रों में औरंगज़ेब सर्वाधिक कूटनीतिज्ञ एवं उच्च कोटि की सैनिक प्रतिभा संपन्न व्यक्ति था। शाहजहां के पुत्रों में उत्तराधिकार के लिए युद्ध हुआ था और इस युद्ध में औरंगज़ेब ने सफलता प्राप्त की थी। उसने अपने सभी प्रतिभागियों को अपने रास्ते से हटाकर 31 जुलाई सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी को शासन की बागडोर अपने हाथ में ले ली। सिंहासन पर विराज होने का उत्सव सोलह सौ उनसठ ईस्वी में मनाया गया। एक शुभ मुहूर्त में बादशाह औरंगज़ेब राजगद्दी पर बैठा। इस अवसर पर धनी और दरिद्र सभी को मुंह मांगा पारितोषिक मिला। तमाशे और खेल इत्यादि की धूम मच गई। इस प्रकार प्रजा को प्रसन्न कर औरंगज़ेब जैसे कट्टर सुन्नी बादशाह ने अपना राज्यकार्य प्रारंभ किया। दोस्तों, उसने सत्ता संभालते ही कुछ परिवर्तन किए जो कि निम्नलिखित हैं। सबसे पहले उसने अपने तड़क भड़क जीवन का परित्याग किया और सादगी का जीवन अपनाया। उसने जन आचरण पर नजर रखने एवं किसी भी अनैतिक कार्य को रोकने के लिए मुहतसिब नियुक्त किए। उसके द्वारा जारी किए गए सिक्कों पर से कलमा को हटवा दिया गया। मदिरापान एवं भांग आदि का उपयोग सार्वजनिक स्थानों पर वर्जित कर, कर दिया गया। उसने अपने दरबार में होने वाले नृत्य एवं संगीत पर रोक लगाई, परंतु उसने अपने राज्य में संगीत पर प्रतिबंध नहीं लगाया। उसने जनता पर लगे लगभग 80 करों को हटा दिया। दोस्तों, औरंगज़ेब ने जब शासन ग्रहण किया था तो उसे अनेक जटिल समस्याओं का समाधान करना पड़ा था। उसके शासनकाल में अधिकारियों की संख्या में वृद्धि हुई और उनके वेतन के लिए अधिक जागीरों की आवश्यकता पड़ी। औरंगज़ेब ने अपने राज्य को बाहरी आक्रमण से बचाने के लिए असम, बीजापुर एवं गोलकुंडा प्रांतों को अपने शासन के अधिकार क्षेत्र में कर लिया, परंतु इसका विपरीत परिणाम हुआ, क्योंकि जितना लगान इन राज्यों से मिलता था उतने ही नए अमीरों पर उसे खर्च करना पड़ता था। उसे अमीरों के विद्रोह को शांत करने के लिए काफी धन, समय और ऊर्जा की हानि उठानी पड़ी। दोस्तों, औरंगज़ेब को अपने शासनकाल में सिखों, जाटों, राजपूतों, मराठों, उत्तर पश्चिम के पठानों एवं नारनौल के सतनामियों से लंबे समय तक संघर्ष करना पड़ा। औरंगज़ेब एवं जाटों के मध्य संघर्ष सोलह सौ उनहत्तर से लेकर सोलह सौ इक्यानवे तक चलता रहा। चलिए दोस्तों, जानते हैं कि उसकी मृत्यु कैसे हुई थी। दोस्तों, सुन्नी मुस्लिम शासक औरंगज़ेब की मृत्यु 3 मार्च 1707 ईस्वी को हुई थी। उसने अपने जीवन में कई लड़ाइयाँ लड़ी और जीवन के अंतिम पड़ाव में उसे कुछ युद्धों में हार का सामना करना पड़ा और उसका बहुत सारा खजाना खाली हो गया था, जिस वजह से वह मानसिक रूप से परेशान हो गया था और अंततः 3 मार्च 1707 को उसकी मृत्यु हो गई।
चलिए दोस्तों, औरंगज़ेब के मकबरे के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। दोस्तों, मुगल सम्राट औरंगज़ेब का मकबरा खुलदाबाद महाराष्ट्र में स्थित है। मुगल सम्राट औरंगज़ेब की कब्र बुरहान उद्दीन के मकबरे के आँगन के दक्षिण पूर्वी कोने में स्थित है। औरंगज़ेब ने खुलदाबाद में अपने दफन का स्थान चुना और इसके बारे में निर्देश भी दिए कि यह कैसे होना चाहिए। औरंगज़ेब के ताबूत उसके पुत्र मोहम्मद आज़म शाह द्वारा लाए गए थे और यहाँ उसको दफन किया गया था। औरंगज़ेब को दफनाने के बाद उसको खुल्द मकान की उपाधि दी गई थी। दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि खुल्द मकान की उपाधि किसे दी गई थी, तो इसका उत्तर होगा औरंगज़ेब को। औरंगज़ेब की इच्छा के अनुसार उसकी कब्र आँगन के दक्षिणी द्वार के दाईं ओर स्थित है। आज़म शाह औरंगज़ेब का दूसरा पुत्र था। आज़म शाह और उसकी पत्नी की कब्र औरंगज़ेब के कब्र के पास में ही स्थित है। चलिए दोस्तों, जानते हैं कि औरंगज़ेब ने कौन-कौन से निर्माण कराए। दोस्तों, औरंगज़ेब ने लाहौर की बादशाही मस्जिद का निर्माण कराया था। यह प्रश्न बहुत बारी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में आ चुका है। सन 1678 ईस्वी में औरंगज़ेब ने अपनी पत्नी राबिया दुर्रानी की याद में बीबी का मकबरा बनवाया। औरंगज़ेब ने दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण भी करवाया था। चलिए दोस्तों, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स औरंगज़ेब के बारे में जानते हैं जो कि कॉम्पिटेटिव एग्जाम से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण है और कई बार आते हैं। तो दोस्तों, मुगल सम्राट औरंगज़ेब भारतीय इतिहास में अपनी क्रूरता और असहिष्णुता के लिए जाना जाता है। सत्ता की लालच में उसने अपने पिता शाहजहां को कैद कर लिया और दिल्ली की सल्तनत पर विराजमान होने के लिए उसने भाइयों, भतीजों और कई लोगों का कत्ल कराया। औरंगज़ेब के राज्याभिषेक की व्यवस्था 13 जून सोलह सौ उनसठ को लाल किले दिल्ली में कराई गई थी। औरंगज़ेब एक रूढ़िवादी सुन्नी मुस्लिम शासक था और उसने अपने से पहले के शासकों मतलब अकबर और हुमायूं आदि के उदारवादी विचारों का पालन नहीं किया। उसने लोगों के साथ बहुत क्रूर व्यवहार किया। उसने राष्ट्र को एक इस्लामी राज्य के रूप में स्थापित करने का निर्णय लिया था। उसने हिंदू त्योहारों को प्रतिबंधित करने और कई हिंदू मंदिरों को नष्ट करने की योजना बनाई थी। उसने यूरोपीय कारखानों के निकट स्थित कई ईसाई बस्तियों को ध्वस्त कर दिया और सिख नेता गुरु तेग बहादुर का भी कत्ल करवा दिया था। ये भी प्रश्न बहुत बारी आया है कि गुरु तेग बहादुर का कत्ल किसने करवाया था, तो इसका उत्तर होगा औरंगज़ेब ने। उसने गैर मुसलमानों पर भेदभावपूर्ण कर लगाए और कई हिंदुओं को अपनी नौकरी से निष्कासित कर दिया। उसने कई गैर मुसलमानों को इस्लाम धर्म अपनाने के लिए मजबूर किया और इस्लाम धर्म न अपनाने पर लोगों के ऊपर कई तरह के अत्याचार किए। औरंगज़ेब एक सम, आक्रामक सम्राट के रूप में भारत के इतिहास में विख्यात है। उसने अपने शासनकाल में कई युद्धों में भाग लिया। इन युद्धों में सबसे प्रमुख मुगल मराठा युद्ध था।
एक सम्राट के रूप में वह अपने शासन के तहत प्रदेशों का विस्तार करने के लिए भी बहुत ही दृढ़ संकल्प था। औरंगज़ेब के शासनकाल के दौरान मुगल सैनिक लगातार युद्ध में लगे हुए थे। अहमदनगर सल्तनत के कब्जे के अलावा उसने गोलकुंडा के बीजापुर और कुतुबसियों के आदिल शाही पर विजय प्राप्त की। अपने लंबे शासनकाल के दौरान वह दक्षिण में अपने साम्राज्य का विस्तार करने में भी सफल रहा। उसने तंजौर, जो कि अब तंजाउर, और त्रिचुनोपल्ली, जो कि अब त्रिचुरापल्ली बन गया है, तक के क्षेत्र को अपने कब्जे में ले लिया था। औरंगज़ेब एक बहुत हावी, क्रूर और सत्तावादी शासक था। इसी कारणवश उसकी प्रजा उससे बहुत त्रस्त थी। दोस्तों, हम आशा करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और हम I S S S C bank से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस और आंसर्स अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर रहे हैं, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि वो जानकारी आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके। इसके अलावा गवर्नमेंट एवं कॉम्पिटिटिव एग्जाम संबंधित किसी भी मटेरियल के लिए आप हमारी website W W W dot Go4Prep dot com visit कर सकते हैं। Thanks for watching this video.